हम्म।
उसका ना उनका कोई पता है ना अभी तक हम लोग मतलब पुलिस वाले को ही खबर दिए कोई सूचना हम लोग को अभी तक नहीं मिला। पुलिस वाले कुछ कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं हमको लोग को खुद नहीं पता है।
रिजर्वेशन टिकन हो टिकट होता तो कुछ करते।
हम्म।
जनरल है इसलिए कोई कुछ सुनवाई नहीं होता।
हम लोग सारा थाना में कंप्लेन कर चुके हैं यहाँ से लेकर दिल्ली तक कर चुके हैं कंप्लेन कहीं कोई सूचना में नहीं मिला।
हाँ। जय हिंद दोस्तों, मैं विवेक रंजन, आप देख रहे हैं Sach Talks न्यूज़। मुजफ्फरपुर में एक ऐसा मामला सामने आया है कि जो 40 वर्षीय व्यक्ति जिनका नाम आलोक कुमार है, वो मुजफ्फरपुर से अलीगढ़ के लिए निकले कमाने। रास्ते में उनके साथ क्या हुआ, इनके परिजन है, जानेंगे। आपका नाम क्या हुआ?
मिंटू देवी मिंटू देवी
हाँ, घर कहाँ हुआ?
ज़मीन कम तो
हम्म, क्या मामला क्या हुआ है आपके पति के साथ? थोड़ा जोर से बोलिए।
बोलिए ना सर साढ़े दस बजे निकल।
कितने क्या क्या हुआ पहले वो बोलिए।
लाइए हम बताते हैं।
हम्म, इधर आइए। हम्म, क्या हुआ था आपके पापा के साथ?
गए थे ट्रेन धरने ग्यारह बजे मुजफ्फरपुर अलीगढ़ के लिए।
हम्म हम्म हम्म। हाँ।
गोंडा जंक्शन तक बात हुआ था उसके बाद कोई था पता नहीं।
हाँ। मतलब वही काम करते थे आपके पिताजी?
हाँ।
कितने साल से काम करते थे?
लगभग दस पंद्रह साल।
क्या चीज में काम करते थे?
सही है हाँ।
सरिया मतलब लोहा के फैक्ट्री में।
इधर लाइए हम बताते हैं।
हाँ, क्या मामला है सो बोलिए, इधर आइए। हम्म, आप कौन हुए उनका?
हम उनका वो हमारे ससुर अथी लगते हैं समधी लगते हैं।
समझी लगते हैं। हाँ, क्या हुआ है सो बताइए।
वो तेईस तारीख के यहाँ से दिल्ली जा रहे थे।
हम्म हम्म।
गोंडा मतलब चौबीस तारीख को पहुँचने वाले थे। वो पहुँचे नहीं गोंडा में।
हम्म हम्म।
और गोंडा तक लोकेशन उनका मोबाइल जो है कि बता रहा था कि सात तक सात चालीस तक मोबाइल चालू था। उसके बाद में मोबाइल का लोकेशन बंद हो गया।
हम्म।
उसका ना उनका कोई पता है ना अभी तक हम लोग मतलब पुलिस वाले को ही खबर दिए कोई सूचना हम लोग को अभी तक नहीं मिला। पुलिस वाले कुछ कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं हमको लोग को खुद नहीं पता है।
मोबाइल लोकेशन से कुछ पता लगा है कि नहीं?
कोई पता नहीं लगा कुछ नहीं पता। हम लोग बहुत प्रयास किए बहुत खोज रहे हैं। हम लोग सारा थाना में कंप्लेन कर चुके हैं यहाँ से लेकर दिल्ली तक कर चुके हैं कंप्लेन। कहीं कोई सूचना में नहीं मिला अभी तक।
हाँ, मतलब कोई रेलवे की तरफ से कोई आश्वासन?
कोई कोई सूचना नहीं मिला मेरे को अभी तक।
मतलब वो ट्रेन रिजर्वेशन से गए या जनरल जनरल टिकट से गए?
जनरल से जा रहे थे जनरल से जा रहे थे वो जनरल से जा रहे थे।
तो वहाँ काम करते थे? कितने साल से काम करते थे?
वो लगभग पंद्रह सोलह साल के थे उस समय से काम कर रहे थे वहाँ पे।
पंद्रह सोलह साल से वो काम करते थे।
हाँ और हर बार वो पहला बार ये पहला सफ़र नहीं है वो हर बार अकेला सफ़र करते थे।
हम्म हम्म।
कभी किसी के साथ नहीं गए वो।
हम्म।
ऐसा नहीं कि नया व्यक्ति है कि कहीं खो गए ऐसा बात नहीं है।
हम्म। तो अनहोनी के कुछ घटना आप लोग को लग रहा है क्या?
हाँ नोनी का घटना लग ही रहा है अब अब चार दिन हो चु, हो चुका है अभी तक पुलिस वालों को हम कितना बार रिक्वेस्ट किए कुरहनी थाना पर भी गए मुजफ्फरपुर भी गए स्टेशन रेलवे स्टेशन पर गए सर सारे जगह कंप्लेन किए कोई सुनवाई नहीं है।
हम्म
अभी तक वो ना कुछ हमको बता रहे हैं ना कुछ पता लोकेशन अब उन उनसे वो मोबाइल का लोकेशन निकल रहा है।
हम्म। हम्म। वरीय पुलिस अधिकारी से मुजफ्फरपुर के जो या रेल एसएसपी से हुए, मेरा नम्र निवेदन है कि इस परिवार का दुख सुने। मतलब लोकेशन से आप ये पता कर सकते हैं कि कहाँ आदमी गया है। ये नहीं है कि नहीं पता हो सकता है। अगर सरकार चाह देगी, पुलिस वाले चाह देंगे तो ऐसा नहीं है कि आदमी कहीं से भी ढूंढ निकालेंगे। क्या कहिएगा चाची आप? हम्म, क्या मांग है आपका पुलिस प्रशासन से?
चलो।
ठीक
पुलिस प्रशासन से सुनिए ना।
हम्म? समझिए कि ये फैमिली बोल नहीं सकता है। इनके साथ एक ऐसा घटना हुआ ये लोग अनहोनी के कोई आशंका लगा रहे हैं कि उनके साथ कोई अनहोनी ना हो गया हो। क्या?
मैंने ये भी रख दिया है कि जिस व्यक्ति को मिले जहाँ भी मिले मेरे से पचास रुपया इनाम देंगे उनको।
हम्म।
और मेरे को एक बार कॉल करे बस।
हम्म।
मेरा कॉन्टैक्ट नंबर मैंने दे चुका हूँ बिरासी छब्बीस इक्यासी चौरासी उनसठ।
हम्म
उस पर मैंने कॉन्टैक्ट नंबर है उस पर जब जब खोल फ़ोन करके जहाँ भी फ़ोन करें जहाँ बुलाएँगे वहाँ आने के लिए मैं तैयार हूँ।
हम्म। हम उनका फ़ोटो लगा देंगे। सोशल मीडिया में ये पावर है कि किसी आदमी को खोज सकता है। ये लोग सोशल मीडिया पे विश्वास किए हैं कि उस आदमी को अगर मिल जाएँगे तो इनके मतलब वाइफ हैं उनके आलोक कुमार जी के। देखिए ये कुछ बोल नहीं सकते हैं। ऐसा स्थिति ये इनके लड़का आप किस क्लास में पढ़ते हैं?
ट्वेल्थ में।
ट्वेल्थ में। तो क्या आपका मांग है प्रशासन से?
मेरे पापा घर पर आए।
ये सोच रहे हैं कि इनके पापा कब घर पे आ जाए। हाँ? मतलब कोई प्रशासन से आपको उम्मीद लग रहा है कि नहीं? हम्म?
बोलिए ना कि
जब तक नहीं बोलिएगा तब तक कैसे क्या होगा? हम्म? समझिए ये फैमिली बोल नहीं सकता है। ऐसा डरे सहमे डरे सहमे हुए हैं।
इनका स्थिति देखिए इनका स्थिति प्रशासन को प्रशासन को कब सुन दिखाइए कि इनका स्थिति देखिए क्या हो चुका है।
हम्म।
फिर भी प्रशासन सुनने के लिए तैयार नहीं है। मैं कितना बार रिक्वेस्ट किया था कुरहनी थाना पर जाके कि सर कम से कम हमको लोकेशन बताइए कि कहाँ तक पहुँचे।
हम्म। हम्म।
वो बोले कि लोकेशन हमको पता नहीं चल रहा है।
मैं पता है उनको नहीं चल रहा है।
उनको पता नहीं चला लोकेशन। मैं बड़ा बाबू से बात किया उनको ही बोला लोकेशन के लिए बोले कि अभी नहीं पता चल रहा है लोकेशन का।
समझिए कि बिहार में किसी के साथ कोई घटना हो जाता है और कोई बोलने के लिए तैयार नहीं होता है। पुलिस प्रशासन का काम होता है जनता के
बार बार उनका टिकट मांग रहे हैं कि रिजर्वेशन टिकन हो टिकट होता तो कुछ करते।
हम्म।
जनरल है इसलिए कोई कुछ सुनवाई नहीं ले रहा है।
माने जनरल से आदमी तो सफ़र किया।
हम्म हाँ वही तो सफ़र तो किया ना वहाँ से पकड़ा ना गाड़ी।
हाँ हाँ।
इसलिए जनरल है इसलिए कोई नहीं कुछ कर रहा है।
आप लोग का मतलब जब ट्रेन में बैठे तो हमेशा बात होता था उनसे?
सात चालीस तक तो लगभग बात हो ही रहा था। उसके
हाँ कहाँ आप लास्ट लोकेशन में कहाँ से आपसे बात हुआ आप लोग से?
लोकेशन का पता नहीं जैसे हिना अथी अंदाज लगा रहे थे।
कहाँ पहुँचे तो आपसे बात हुआ?
गोरखपुर पार कर चुके थे।
गोरखपुर पार कर चुके थे।
हम्म।
अब समझिए कि गोरखपुर वो पार कर चुके थे तब तक आप लोग को बात हुआ।
हाँ उसके बाद भी जैसे बोले ना कि गोरखपुर पार कर रहे हैं तब तक बात हो रहा था।
हम्म हम्म।
अपना समय के अनुसार मतलब रेल का कि इतना सात चालीस तक वो गोंडा जंक्शन पहुँच चुके थे।
हम्म
इस हिसाब से हम लोग बोल रहे हैं कि मतलब बात हुआ था तब वहाँ थे।
हम्म हम्म।
गोंडा के बाद उसके बाद नहीं इधर से फ़ोन गया न उधर से फ़ोन आया।
उसको बाद सो गए आदमी तो सुबह में फिर फ़ोन
उसके बाद पता ही नहीं चला सुबह फ़ोन किया तब तक फ़ोन बंद था।
मानो फ़ोन ही भी बंद था।
हम्म फ़ोन बंद था।
वहाँ किसी से दुश्मनी अगल बगल में आप दुश्मनी?
वहाँ किसी से दुश्मनी नहीं है। जहाँ ये रहते थे वहाँ बस दो ही आदमी है वो दो आदमी वहाँ है वो भी खोज रहे वैसा कोई बात नहीं था।
हम्म मतलब स्टेशन पे उतरबे नहीं किए वो अलीगढ़ में।
उतरवे नहीं उतरे। वहाँ भी लोग गए अलीपुर भी गए हैं गाजियाबाद भी और न्यू दिल्ली भी।
हम्म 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 हम्म
तीन जगह लोग तो उसी दिन से खोज रहे हैं। यहाँ से फिर कल छः सात आदमी गए हैं बोलेरो से खोजने के लिए हर स्टेशन स्टेशन।
हम्म हम्म। मतलब यहाँ से भी आदमी खोजे उनको गए हैं।
हम्म गए हुए हैं और।
समझिए जिनके फैमिली में एक आदमी गुम हो गए हैं उनको खोजे यहाँ से भी आदमी गए हैं लेकिन सरकार के तरफ से प्रशासन के तरफ से इन लोगों को मदद नहीं मिल रहा है। ये लोग सोशल मीडिया पे विश्वास किए हैं कि सोशल मीडिया अगर चाहेंगे तो उन, वो आदमी का मतलब मिल सकते हैं क्या?
हाँ यहाँ से मुजफ्फरपुर से एक अप्लीकेशन दिए हैं ना वो कि सारा जहाँ जहाँ ये जो गाड़ी हर स्टेशन से गुजरता है उस स्टेशन पर एक लिखित उनका फ़ोटो है वो सब गया है कि अगर किसी को मिला तो इन्फॉर्म करने के लिए।
हम्म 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 हम्म।
तो लेकिन अभी तक कोई कॉल नहीं आया है। वो तो कल परसों रात में ही सारा हो गया था।
मैं तेईस तारीख के बाद चौबीस मत समझिए कि गोरखपुर के
हाँ चौबीस के रात में पूरा मतलब यहाँ से लेके पूरा तक अथी चल गया था उनका फ़ोटो और उनका कुछ लिख के वहाँ से दिए हुए थे वो सब लेकिन कोई वहाँ से कॉल वॉल कुछ नहीं आया अभी तक।
हम्म हम्म। कोई पता नहीं लग रहा है कि कहाँ है क्या है।
नहीं कुछ नहीं हुआ है अभी तक।
समझिए कि ये फैमिली एक डरे सहमे है ये उनकी वाइफ है ये बोल नहीं सकती है ये ऐसा स्थिति है। मेरा प्रयास कैसा लगा कमेंट कर जरूर बताएगा। जय हिंद जय।